खेलो दोस्तों कैसे हैं? आप लोग आज हम आपको बताऊंगा आप अपने जिवन में सक्सेस्फुल कैसे हासिल कर सकते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं. चीजें खुद नहीं होती, उन्हें करना पड़ता है. अवसर की प्रतीक्षा में मत बैठो. आज का अवसर ही सर्वोत्तम होसला होना चाहिए. बिजनिस तो कभी भी शुरू किया जा सकता है. यदि मनुष्य कुछ सीखना चाहे, तो उसकी प्रत्येक भूल कुछ न कुछ सीखा देती है. उमीद और विश्वास का छोटा सा बीज, खुशियों के विशाल फलों से बहतर और शक्तिशाली है. कठोर परिश्रम कभी भी विफल नहीं होता. पहले पढ़ती थी बहुत सी बातों पर फरकब किसी बात पर नहीं पढ़ती आए. कपड़े तो ब्रैंडेग खरीद सकते हैं, लेकिन ख्याल किसी बाजार में नहीं मिलती आए. ऐसी महंत ही क्या, जिसमें सपने मजबूर ना सच होने के लिए लिए लिखने वाले अपनी जब दीर तूटी हुई कलम से भी लिख देते। अपनी जर्णी में लग जाओ। नहीं तो लोग आपको अपने जर्णी में शामिल कर लेंगे आए। पता नहीं लेकिन अफसर जरूर मिलती है महंत करने वालों को आए। पैसा ही नहीं एक मात्र मेजरमेंट है सफलता किया। कभी कभी किसी की जुनून को देख कर अपने आप में भी जुनून आजाता है। तब तक अपने काम पर काम करें जब तक की आप सफल नहीं हो जाते आ हर कोई जन्म से ही किसी ना किसी काम में चैंपियन होता है आए बस पता चलने की देर होती है आए जो सही करने की हिम्मत उसी में आती है जो गलती करने से नहीं डरते हैं आए मुनाफा का तो पता नहीं लेकिन बेचने बाले तो यादों को भी कारोबार बना कर बेच देते हैं सफलता तक पहुँचने के लिए असफलता के रोड से गुजरनी पड़ेगी जिस काम में काम करने की हद पार ना फिर वो काम किसी काम का नहीं आए जब रास्तों पर चलते चलते मनजिल का ख्याल ना आए तो आप सही रास्ते पर है अगर ख्वाईश कुछ अलग करने की है तो दिल और दिमाग के बीच बगावत लाजमी है बिना दुरी तै किये हुए कही दूर आप नहीं पहुँच सकते शायद ये चहरा मेरा नहीं है ले ऐसी फित्रत नहीं लोग हमारा चहरा देख के अपनी फित्रत बदल ले ऐसी हमारी फित्रत है आए सक्सेस की सबसे खास बात है कि वो मेहंत करने वालों पर फिदा हो जाती है आए अगर आप फेलियर को अटेंशन नहीं देंगे तो आपको कभी भी सक्सेस नहीं मिलेगी आ आपके अंदर मोटिवेशन लाता है आए तो दोस्तों अगर आपको हमारी विडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करे धन्याबार